हेलो, आप सबका मेरे चैनल Spreading Law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको आईपीसी की एक Important problem पूछ रही है। अगर आपको उसका उत्तर पता है तो इनबॉक्स में जाकर टाइप करिए और नहीं पता है तो मेरी पूरी वीडियो वॉच कर लीजिए। अ ब को कोलकाता जाने वाली रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के औजार देने का अनुबंध दस हजार रुपए का प्रतिफल लेकर किया। क्या कह रहा? अ ब को कोलकाता जाने वाली रेलगाड़ी को पटरी से उतारने का औजार देने का अनुबंध दस हजार रुपए प्रतिफल लेकर किया। अ ने ब को औजार दे दिया। अ ने कौन सा अपराध कारित किया? क्या कह रहा? अ ब को कोलकाता जाने वाली रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के औजार देने का अनुबंध दस हजार रुपए में किया था। फिर अ ने ब को औजार भी दे दिया तो अ ने कौन सा अपराध किया? प्रस्तुत समस्या जो आईपीसी की धारा 107 है और 511 के उपबंध के अंतर्गत सुसंगत है। 107 में दुष्प्रेरण की परिभाषा दी गई है और दुष्प्रेरण के तीन तरीके भी बताया गया है। क्या? तो उकसाने द्वारा, षड्यंत्र द्वारा, कॉन्स्पिरेसी द्वारा या सहायता द्वारा। प्रस्तुत समस्या में अ ब को कोलकाता जाने वाली रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के लिए औजार देने का अनुबंध दस हजार रुपए का प्रतिफल लेकर किया। अ ने ब को औजार दे दिया। प्रस्तुत समस्या में सहायता द्वारा दुष्प्रेरण से संबंधित है। धारा 107 का स्पष्टीकरण दो सहायता के द्वारा दुष्प्रेरण को और स्पष्ट करता है। इसके अनुसार जो कोई या तो किसी कार्य के किए जाने के पूर्व या किए जाते समय उस कार्य को किए जाने के सुकर बनाने के लिए कोई बात करता है, सुकर माने आसान बनाने के लिए कोई कार्य करता है, तदनुसार उससे किए गए कार्य को सुकर बनाता है, तब वह उस कार्य को करने में सहायता करता है। 107 क्या कहती है कि जो सहायता द्वारा स्पष्टीकरण है उसको और स्पष्ट करती है और कहती है कि अगर कोई व्यक्ति किसी कार्य को किए जाने के पूर्व या किए जाते समय किसी काम, काम को आसान बनाने के लिए कोई का बात करता है या किए गए कार्य को आसान बनाता है तो वह सहायता द्वारा दुष्प्रेरण का दोषी होगा। धारा 107 में ज, में जब हम स्पष्टीकरण दो को पढ़ते हैं तो यह स्पष्ट होता है कि एक व्यक्ति एक कार्य को करने में सहायता पहुंचाने के कारण दंडित नहीं हो सकता यदि वह कार्य नहीं किया जाता। क्या कह रहा है कि जब हम 107 का स्पष्टीकरण दो देखते हैं तो यह बताता है कि एक व्यक्ति कोई कार्य करने की सहायता द्वारा दुष्प्रेरण का दोषी नहीं होगा जबकि वह कार्य नहीं किया जाता है। सहायता पहुंचाने का मात्र आशय भले ही वह किसी ऐसे कार्य से सुसंगत नहीं क्यों न हो जो कि सहायता पहुंचा सकता था, दुष्प्रेरण गठित करने के लिए तब पर्याप्त नहीं है जब तक कि आशयी कृत्य वास्तव में घटित नहीं हो जाता और उसे सहायता प्राप्त नहीं हो जाती।
मतलब कह रहा है कि अगर सहायता पहुँचाने द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध घटित करने के लिए आवश्यक है कि जो कार्य सहायता पहुंचाई गई है वह कार्य घटित हो। अगर वह दुष्प्रेरण का गठन नहीं होगा, यदि वह वास्तव में कार्य घटित नहीं होता या सहायता प्राप्त नहीं हो जाती। प्रस्तुत मामले में भी अ ब को कोलकाता से से जाने वाली रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के लिए औजार सौंप दिए, अर्थात उसने रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के लिए अपराध में में सुविधा प्रदान कर दी। यद्यपि रेलगाड़ी पटरी से नहीं उतरी, इसलिए सहायता द्वारा दुष्प्रेरण नहीं माना जाएगा। मतलब क्या कह रहा है कि इस मामले में क्या हुआ था, अ ने ब को कोलकाता से जो गाड़ी आती है रेलगाड़ी, उसे पटरी से उतारने के लिए औजार सौंप भी दिया, लेकिन जो सुविधा भी प्रदान कर दी अपराध करने के लिए, लेकिन जो रेलगाड़ी है वह पटरी से नहीं उतरी, इसलिए सहायता द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध नहीं माना जाएगा। किंतु आर बनाम स्पायर जो अठारह सौ क्या है, आर बनाम स्पायर 1887 का केस है, जिसमें न्यायालय ने कहा था कि किसी अपराध का दुष्प्रेरण स्वतः एक अपराध होता है। दुष्प्रेरण आईपीसी की धारा 40 के अंतर्गत भी अपराध है, अतः दुष्प्रेरण को भी कारित करने का प्रयास जो संहिता की धारा 511 के उपबंधों के अधीन अपराध है। मतलब क्या किया, कहा गया है कि दुष्प्रेरण स्वयं अपराध है, 40 के अंतर्गत अपराध जो आईपीसी की धारा 40 है उसके अंतर्गत अपराध के अंतर्गत आती है, इसलिए दुष्प्रेरण कारित करने का प्रयास भी जो 511 के उपबंधों के अधीन अपराध होगा। अतः प्रस्तुत मामले में चूंकि रेलगाड़ी पटरी से नहीं उतरी, अर्थात सहायता द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध नहीं हुआ, इसलिए अ को रेलगाड़ी से को पटरी से उतारने के साथ सहायता प्रदान करने के दुष्प्रेरण के अपराध के प्रयत्न के लिए दोषी होगा। मतलब कि क्या कह रहा है कि चूंकि जो रेलगाड़ी है उसने अनुबंध किया था और उसने औजार भी आने बा को दे दिया था, लेकिन जो रेलगाड़ी है वह पटरी से नहीं उतरा, अर्थात सहायता द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध घटित नहीं हुआ, लेकिन क्या है कि रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के साथ सहायता प्रदान करने का जो दुष्प्रेरण है उसके अपराध के प्रयत्न के लिए ऐसा व्यक्ति दोषी होगा। इस तरह मैंने आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी ही अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक और कमेंट करिए। ठीक है, धन्यवाद, thank you.